नमस्ते दोस्तों, अगर आप पशुपालन का कार्य करते हैं तो आपके लिए सबसे बड़ी चुनौती है आज के दिन आपके जो पशु बार बार रिपीट हो रहे हैं, प्रेग्नेंट होके समय पे बच्चे को जन्म नहीं दे रहे, बार बार रिपीट हो रहे हैं, ये आप लोगों के लिए सबसे बड़ी समस्या है। इस समस्या से छोटे से लेके बड़े बड़े किसान, बड़े बड़े फार्मर परेशान। आप लोगों को पता है कि एक छोटा सा फार्मूला है जिसका प्रयोग करके आप इस बीमारी को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। उस फार्मूले के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। साथियों, मेरे हाथ में है ये एक पत्थर। ये पत्थर आपके पशुओं में जो बार बार रिपीटर की समस्या है उसको जड़ से खत्म कर सकता है। साथियों, इस पत्थर का नाम है सुहागा बोरेक्स। सुहागा बोरेक्स आपको बड़ी आसानी से पूरे देश भर में पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। इसका उपयोग कैसे करना है, सबसे जरूरी है इसका उपयोग करने का तरीका। अगर आप जान गए तो आपके जो लाखों रुपए के पशु, हिंदुस्तान में करोड़ों रुपए का नुकसान होता है सिर्फ पशु बार बार रिपीट होने से किसान भाइयों को बड़ी समस्या होती है। इस पत्थर से वो समस्या दूर होगी, लेकिन वो समस्या कैसे दूर होगी? जब आप जानेंगे कि ये पत्थर किस तरह से आपके पशुओं पे काम करता है, कैसे आपको खिलाना है। ये सभी बातें बताने से पहले मैं इसके बारे में कुछ विशेष बातें आपको और बताना चाह रहा हूं। साथियों, आप मान के चलिए कि जब भी आपका पशु रिपीट होगा तो उसके शरीर के अंदर जो यूट्रस है, बच्चेदानी है, उसके अंदर इन्फेक्शन हो जाएगा, उसके अंदर सोजन आ जाएगी। अगर आपके पशु के शरीर में इन्फेक्शन हो गया, सोजन आ गई, तो आपको सुहागा किस तरह से उपयोग करना है, उससे क्या फायदा होगा। सुहागा एंटीसेप्टिक है, एंटीबैक्टीरियल है, एंटी इंफ्लामेटरी है। इससे आपके पशु के शरीर के अंदर जो यूट्रस है उसकी जो सोजन है वो भी उतर जाएगी, जो आपके पशु के शरीर के अंदर इन्फेक्शन है वो भी खत्म हो जाएगा। इसके अंदर बहुत से इस तरह की प्रॉपर्टी है। ये क्षारीय है, क्षारीय क्षारीय एक ऐसी चीज होती है आयुर्वेद की भाषा से जो शरीर के अंदर कफ हो जाता है। कफ अगर ज्यादा हो जाएगा तो चिकनाई ज्यादा हो जाएगी। चिकनाई जब आपके पशु के यूट्रस पे हो जाती है तो आपके पशु बार बार रिपीट हो जाते हैं। तो ये सभी समस्याओं का एक ही समाधान है सुहागा। अब आपको इसका उपयोग कैसे करना है, सुहागा लीजिए आप, उसको थोड़ा सा कूट के आप जो तवा होता है ना हमारे घर में जो हम रोटी पकाते हैं, तवे के ऊपर डाल दीजिए, नीचे आग लगा दीजिए। थोड़ी देर में देखेंगे कि सुहागे का पानी हो गया, ये पानी की तरह तरल हो जाएगा। उसके थोड़ी देर बाद देखेंगे कि वो सारा पानी सोख गया, तो आपकी दवा तैयार है। अब आपको करना क्या है, 100 ग्राम सुहागे की खील आपके पास तैयार हो गई है। इस खील को आप पीस लीजिए। पीस के 100 ग्राम सुहागे के अंदर 100 ग्राम ही आप हल्दी मिला लीजिए। दोनों को मिलाने के बाद अब आपको क्या करना है, जब भी आप अपने पशु को प्रेग्नेंट करवाएंगे, प्रेग्नेंट करवाने से 5 दिन पहले आपको ये दवा शुरू कर देनी है।
20 ग्राम सुहागे की खील 20 ग्राम हल्दी, दोनों मिला के 40 ग्राम हो गई। 40 ग्राम को आप गुड़ में या आटे में लड्डू सा बना के अपने पशु को खिलाना शुरू कर दीजिए कंटिन्यू पाँच दिन प्रेग्नेंट करवाने से पहले। इससे क्या होगा कि आपके पशु के यूट्रस के अंदर जितने भी इन्फेक्शन है, जितनी भी सोइलिंग आ रही है, किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, वो खत्म हो जाएगा। अब आपका पशु जो आप अपने पशु को प्रेग्नेंट करवाएंगे और प्रेग्नेंट करवाने के बाद आपको एक और विशेष कार्य करना है। ये तो जो हमने सुहागे का और हल्दी का आपको रोल बता दिया, इसका काम है यूट्रस का इन्फेक्शन खत्म करना। उसके बाद आप अपने पशु को प्रेग्नेंट करवाइए, कृत्रिम गर्भ धारण करवाइए या फिर आप प्राकृतिक गर्भ धारण करवाइए, वो आपके ऊपर है। करवाने के बाद आप उसको नो repeater के नाम से मेरे द्वारा तैयार किया गया एक विशेष पाउडर है। उसका क्या फायदा है? उसका फायदा ये है कि आपका पशु जो गर्मी की वजह से, जो हीट की वजह से बार बार रिपीट हो जाता है, सैप्रम को मानता नहीं है, वो भी आपकी समस्या खत्म हो जाएगी। तो नो repeater पाउडर का एक पैकेट लीजिए, उसको पांच दिन के अंदर 200 ग्राम रोज आप उसके ऊपर लिखा हुआ है, डब्बे के ऊपर पूरी विधि है, उस तरीके से खिला दीजिए। मैं कहना चाहूंगा आपको कि 90% चांस बन जाएंगे आपके पशु के, जो आपका पशु बार बार रिपीट हो रहा है। तो इस तरीके से आप अपने पशुओं में बार बार repeater की जो होने वाली समस्या है उसको दूर कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा फार्मूला है। आप लोगों से एक और अपेक्षा रखता हूं मैं, एक और उम्मीद रखता हूं कि इस वीडियो को आप जरूर शेयर करें। जितने भी किसान साथी हैं उनके पास ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए। कारण क्या है कि आपके पशु जो रिपीट होते हैं उससे किसानों को लाखों रुपए का नुकसान है और मामूली सा दिखने वाला ये पत्थर, ये सुहागा आपके पशुओं को बार बार होने वाली जो repeater की समस्या है उसको दूर करेगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।